Arak का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Arak को आप दो तरीके से समझ सकते हैं। एक तो Arak जो है वो हिंदी में वर्ड यूज़ होता है, अर्क बोलते हैं उसको, Arak नहीं होता वो अर्क होता है। तो वो जो अर्क होता है उसका मतलब ये होता है कि किसी भी पौधे के या किसी भी जड़ी बूटी के जो गुण हैं उनको एक विशेष मेडिकल प्रोसेस से प्रोसेस करके और उसके बाद उसको बहुत संघनित कर लिया जाता है, बहुत गाढ़ा कर लिया जाता है और उसको फिर अलग-अलग चीज़ों में उसकी एक बूंद, दो बूंद या बूंदें कुछ डाली जाती हैं तो उसको एक Arak कहते हैं। ये अलग-अलग चीज़ों का Arak हो सकता है। इसके अलावा जो ए आर ए के अर्क होता है, ये Arak होता है, तो Arak जो है वो एक distilled alcoholic beverage होता है, यानी कि एक अल्कोहलिक पदार्थ होता है जिसका इस्तेमाल जो है एक वाइन या ये समझ सकते हैं आप एक तरीके की वाइन होती है या वाइन की तरह इसका इस्तेमाल किया जाता है, जिसे अंगूर से बनाया जाता है और साथ में इसमें सौंफ डाली जाती है। तो सौंफ और अंगूर से बनी एक प्रकार की मदिरा आप इसे कह सकते हैं। और ये एक traditional distilled alcoholic beverage होता है जो मिडल ईस्ट में काफ़ी पॉपुलर है, जैसे कि लेबनान, सीरिया या इराक, इन जो देशों में है इसे काफ़ी जो है पसंद किया जाता है, वहाँ पर ट्रेडिशनली इसे पिया जाता है। और Arak जो है वो एपरिटिफ के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। एपरिटिफ का मतलब होता है कि खाना खाने से पहले जो मदिरा पी जाती है भूख लगने के लिए या भूख बढ़ाने के लिए, तो उसके रूप में इसको सर्व किया जाता है। और तो इसका जो तीखा सौंफ वाला जो फ्लेवर होता है उसके लिए इसे जाना जाता है। तो इसमें तीखी जो है सौंफ की खुशबू आती है, फ्लेवर होता है और इसको आप Arak कहते हैं। तो ये एक तरीके का अल्कोहलिक बेवरेज होता है जो लेबनान, सीरिया या इराक में आमतौर पर आपको मिलता है। यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य से बनाया गया है। किसी भी प्रकार की शराब का सेवन आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। किसी भी अल्कोहलिक बेवरेज को लेने से पहले या इसका इस्तेमाल करने से पहले या तो आप अपने डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं या आप अपने विवेक का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम आपको किसी भी प्रकार की अल्कोहलिक बेवरेज का इस्तेमाल करने की सलाह नहीं देते हैं। यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य से बनाया गया है और इसमें आपको सिर्फ Arak का मतलब बताया गया है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।